हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं प्रकाश। इस वीडियो में हम देखेंगे SSC JE की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ क्या रही है civil, electrical and mechanical department के लिए। इससे पहले 2020 में एग्जाम हुई थी और फाइनल जो रिजल्ट आई थी ये 2022 में आई थी। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या रही है पेपर वन के लिए, पेपर टू के लिए एंड ओवरऑल कट ऑफ क्या गई है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जो पेपर वन होता है ये टोटल 200 मार्क्स का होता है एंड इसके लिए आपको टू आवर्स का टाइम मिलता है, ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होता है। एंड अगर पेपर टू की बात करें तो पेपर टू रिटन एग्जामिनेशन होता है, डिस्क्रिप्टिव टाइप होता है एंड इसमें टोटल 300 मार्क्स के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं एंड इसके लिए आपको टू आवर्स का टाइम मिलता है। पेपर वन क्लियर करने के बाद आपको पेपर टू के लिए कॉल किया जाएगा। पेपर वन एंड पेपर टू में आप जो मार्क्स स्कोर करोगे उसके बेसिस पे फाइनली आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाता है। तो 2020-21 में जो एग्जाम हुआ था उसमें अगर बात करें सिविल इंजीनियरिंग में पेपर वन की कट ऑफ क्या गई थी और साथ ही साथ बात करेंगे कि टोटल कितने कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। तो एससी कैटेगरी में कट ऑफ गई है 99.15648 एंड टोटल 664 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। और जैसे कि मैंने आपको अभी दिखाया कि टोटल 200 मार्क्स का टेस्ट होता है, तो ये cut off out of 200 marks है। एसटी कैटेगरी के लिए कट ऑफ रही है 99.15648, 359 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ओबीसी के लिए कट ऑफ रही है 114.21, टोटल 1360 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ईडब्ल्यूएस के लिए कट ऑफ रही है 108.145 एंड टोटल 621 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। अनरिजर्व के लिए कट ऑफ गई है 120.025 एंड 701 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ओएच के लिए कट ऑफ रही है 79.837, 65 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है एंड एचएच के लिए कट ऑफ रही है 48.862 एंड टोटल 56 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। यानी कि यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग के पोस्ट के लिए टोटल 3826 कैंडिडेट्स ने पेपर वन को क्वालिफाई किया है। अब बात करते हैं जेई इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए पेपर वन की कट ऑफ क्या रही है। एससी के लिए कट ऑफ रही है 123.23, टोटल 333 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। एसटी के लिए कट ऑफ गई है 115.344, 146 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ओबीसी के लिए कट ऑफ गई है 136.46 एंड six six hundred ninety six candidates को शॉर्टलिस्ट किया गया था। ईडब्ल्यूएस के लिए कट ऑफ रही है 131.236, 277 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। अनरिजर्व के लिए कट ऑफ रही है 141.597, 353 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। ओएच के लिए कट ऑफ रही है 99.432, 48 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है एंड एचएच के लिए कट ऑफ रही है 63.077 एंड टोटल 32 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। यानी कि इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल मिलाकर टोटल 1885 कैंडिडेट्स को पेपर टू के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। देखिए, पेपर वन क्लियर करने के बाद आपको पेपर टू के लिए कॉल किया जाएगा। पेपर टू टोटल 300 मार्क्स का होता है, डिस्क्रिप्टिव होता है और पेपर टू में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स थी अनरिजर्व के लिए 30 परसेंट, ई डब्ल्यू एस ओबीसी के लिए 25 percent and all other categories के लिए 20 परसेंट। अगर बात करें जेई सिविल के लिए पेपर वन एंड पेपर टू में कट ऑफ क्या रही थी, देखिए पेपर वन 200 मार्क्स का होता है, पेपर टू 300 मार्क्स का होता है। तो आउट ऑफ 500 मार्क्स अगर बात करें कट ऑफ की तो एससी के लिए कट ऑफ रही है 201.596, टोटल 239 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। एसटी के लिए 188.11, 144 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। ओबीसी के लिए 234.288, 508 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। ईडब्ल्यूएस के लिए 229.580, टोटल 221 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था।
अनरिजर्व की बात करें तो 257.849 कट ऑफ रही है, 150 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। OH के लिए 150.234 कट ऑफ रही है, 21 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया एंड HH के लिए 137.528 कट ऑफ रही है, 11 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। यानी कि सिविल इंजीनियरिंग के लिए जेई सिविल के पोस्ट के लिए टोटल 1294 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। अब अगर बात करें मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल में जूनियर इंजीनियर के पोस्ट के लिए कट ऑफ क्या रही है पेपर वन एंड पेपर टू को मिलाकर, तो एससी के लिए 260.097 कट ऑफ गई, ये आउट ऑफ 500 मार्क्स है। टोटल 119 कैंडिडेट्स को शॉर्ट एससी में टोटल 119 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। एसटी की बात करें तो 240.894 कट ऑफ गई है, 69 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ओबीसी के लिए 325.433 कट ऑफ रही है, 158 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। ईडब्ल्यूएस के लिए 288.423 कट ऑफ रही है, 118 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। अनरिजर्व के लिए 334.19 कट ऑफ गई है, 80 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। OH के लिए 194.197 कट ऑफ गई है, 84 24 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया। HH के लिए 178.019 कट ऑफ रही एंड टोटल 11 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है। एंड यहाँ ओवरऑल अगर बात करें टोटल 571 कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया गया है जेई मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल के पोस्ट के लिए। और टोटल वैकेंसी थी 800, जिसमें 541 सिविल इंजीनियरिंग की वैकेंसी थी एंड 259 वैकेंसी थी इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए। और जैसे कि आपको पता है कि अलग अलग डिपार्टमेंट में जो कट ऑफ रहती है वो अलग अलग रहती है, क्योंकि आपसे प्रेफरेंस मांगा जाता है एंड जो आप प्रेफरेंस देते हो उसके अकॉर्डिंग फिर आपकी मार्क्स चेक की जाती है। अगर आपकी मार्क्स उतनी रहती है, मेरिट लिस्ट में आपकी रैंक अच्छी रहती है, तो फिर आपकी जो प्रेफरेंस रहती है वो आपको वो डिपार्टमेंट आपको अलॉट कर दी जाती है। तो यहाँ जैसा कि आप देख सकते हो डिपार्टमेंट अलग अलग है, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, सेंट्रल वाटर कमीशन हो गया, central water power research station हो गया, तो इस टाइप के बहुत सारे हैं। तो उसके अकॉर्डिंग फिर यहाँ पे सिलेक्शन होता है। तो जैसे कि अगर हम यहाँ देखेंगे कट ऑफ, अगर बात करें सिविल के लिए, तो सिविल में यहाँ आप देख सकते हो कि अलग अलग डिपार्टमेंट के लिए अलग अलग कट ऑफ गई है। तो एक मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको दिखा दे रहा हूँ। तो डिपार्टमेंट कोड ए की बात करें, कैटेगरी कोड यहाँ जीरो है, वैकेंसी टोटल नाइन थी, जिसमें टोटल नाइन कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है। टोटल मार्क्स रहा है 252.26692, पेपर टू में मार्क्स था 133। एंड डेट ऑफ बर्थ, जैसा कि आपको पता है कि जिनकी डेट ऑफ बर्थ हाई रहती है, यानी कि जिनकी एज ज़्यादा रहती है, उन्हें प्रेफर किया जाता है, उन्हें प्रेफरेंस दिया जाता है। उन तो अगर सेम मार्क्स रहता है तो उन्हें प्रेफरेंस दिया जाता है। तो यहाँ पे जैसे सेम मार्क्स रहा होगा तो फिर यहाँ डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ इसलिए मेंशन कर दी गई है 24 अप्रैल 96, 1996। तो ये उनकी डेट ऑफ बर्थ थी और इतना मार्क्स उन्होंने स्कोर किया हुआ है, तो उन्हें अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग उन्हें अपनी डिपार्टमेंट मिली है ए। तो इस टाइप का आप चेक कर सकते हो। हालांकि ये पूरा बताना पॉसिबल भी नहीं कि क्या कट ऑफ रही है डिपार्टमेंट वाइज। तो जिस भी डिपार्टमेंट में आप जाना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ कट ऑफ देख सकते हो। सिविल के लिए एंड इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए भी वैसे ही सेम प्रोसेस है। तो तैयारी के लिए, प्रिपरेशन के लिए सारे कोर्सेज Job University App पर अवेलेबल है। Job University App की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ।
डायरेक्ट लिंक है सिविल के लिए, इलेक्ट्रिकल के लिए एंड मैकेनिकल कैंडिडेट्स के जो कोर्सेज अवेलेबल है उन सब कोर्सेज की डायरेक्ट लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ। आप जाके एक बार चेकआउट जरूर करना। एंड अगर आप एग्जाम्स को SSC के लिए अगर आप फोकस होकर प्रिपरेशन करना चाहते हो, डेडिकेटेड प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो ये कोर्स जरूर परचेस करना, ये आपको बहुत हेल्प करने वाला है आपके एग्जाम के लिए, आपके प्रिपरेशन के लिए एंड आपके सिलेक्शन में। ये थी सारी इन्फॉर्मेशन। इससे जुड़ा आपका कोई सवाल रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Thank you.